विचार किसी भी व्यक्ति का दर्पन होते हैं। इसी से वशिबुत होकर व्यक्ति अपने जीवन को उन्नती के पत पर अग्रसित करता है। दूसरी और उदेश्य हिन विचारों के प्रवा से वे अपने जीवन को गर्त में भी दकेल सकता है। इतना ही नहीं विचारों के मात्यम से ही देश और दुनिया के कई महान लोगों ने दोलोत और नाम अरजित किया है। कुछ इसी तरह के साकारात्मक उपाओं की चर्चा करती अमेरिकन लेखक नेपॉलियन हिल की किताब जिसका शीर्षक है सोचो और अमीर बनू ठिंक एंड जिसमें लेखक ने ये बताया है कि कोई भी व्यक्ति अमीर बन सकता है बस उसके लिए वच्चता है आतम सुदार की। किसी भी किताब को पढ़ने से पहले उसके लेखक के बारे में जानना जुरूरी है। इससे आपको लेखक की मनोदशा के बारे में ग्यान मिलता है। सोचो और अमीर बनो किताब के लेखक नेपॉलियन हिल दुनिया के जाने माने लेखकों में से एक है। जिनका जनम 26 अक्तूबर 1883 को बरजीनिया में हुआ था। नेपॉलियन हिल ने एक लेखक के तोर पर वेक्तित्व विकास, आतम विश्वास, आतम निर्बरता, आदी विश्यों पर किताबें लिखी हैं। इनकी किताब सोचो और अमीर बनो जिसका लेखन इन्होंने साल 1937 में किया था। लेखक ने इसमें इस बात पर जो दिया है कि कोई भी विक्ति कैसे जीवन में अपने विचारों और आतम सुदार के दम पर अमीर बन सकता है। और किसी इतना ही नहीं ये किताब दुनिया की सेल्फ मोटिवेशन किताबों की सुची में एक अपना अलग स्थान रखती है। एक बार की बात है कि नैपोलियन हिल को उनके मित्र एंड्रियू कुनोजी ने अमीर लोगों का एक राज बताया कि कैसे कोई भी व्यक्ति किसी भी नोक में खोजबीन करते रहे और जब उन्हें अपने इस पचल का उत्तर मिल गया कि कैसे किसी भी पेशे में सफलता अरजित की जा सकती है तो उन्होंने इसे दुनिया के साथ सांजा करने की सोची और अपनी किताब ठिंक एंड ग्रो रिप में उन्होंने ये रहस्य लोगों को बताया है इस किताब में 13 स्टेप बताए गए हैं जिने नेपोलिन हिल ने अमीर बनने के लिए रेकमेंड किया है कोई भी इन स्टेप को बना कर अपनी जिन्दगी को सक्सेस्फल बना सकता है अगर आप अपनी जिन्दगी में पैसा मान समान परसनलिटी स्कून और खुश जाएंगे तो अब त्यार हो जाएए क्योंकि जो मुका अब आपके हाथ लगने वाला है वो आपकी जिन्दगी को बद़ सकता है नेपोलिन हिल ने हमें इस सीकर्ट का एक कलू भी दिया है कि सबकी तरकी और सबकी अमीरी की शुरुआत के पीछे एक आइडिया होता है और जी जान लें कि ये किताब ठिंक अंग्रोरिच किन लोगों के लिए है वे लोग जो सफल और कामजाब बनने का हरस्य जानना चाहते हैं वे लोग जो सफल और कामजाब लोगों की तरह सोचना चाहते हैं वे लोग जो खुद पर बरोसा करना सीखना चाहते हैं वे लोग जो किसी कारण से अपनी मंजिल को हांसिल नहीं कर पा रहे हैं कुछ बड़ा हांसिल करने के लिए हमारे अंदर एक बड़ी खुआइच होनी चाहिए जब आप किसी चीज को पूरे दिल से चाहते हैं तो वो हकीकत बनकर आपके सामने आ जाती है अपने सपने के बारे में लगातर सोचने से आप उसे पाने के रास्ते लूनने लगते हैं एक टर्म है जिसे मनी कॉंचिसनेस कहते हैं जिसका मतलब है पैसे के पीछे दिवाना होना जाने आपके मन में खुब पैसा कमाने के इच्छा है यह दिमाग की एक हालत है, यानि state of mind है, यहाँ आप खुद को पहले से ही अमीर समझने लगते हैं, जब आप money consciousness बनते हैं, तो पैसा कमाने लगते हैं, हम यहाँ पर 6 स्टेप बता रहे हैं, जो पक्का आपको money consciousness बना देंगे, पहला स्टेप, आप कितना पैसा कमाना चाहते है यह सोच लीजिए, सिर्फ यह बोलना काफी नहीं होगा, कि मुझे बहुत सारा पैसा कमाना है, आपको एक fix mount तो सोचना ही पड़ेगा, ताकि अपना सपना सच में पूरा कर सकें, दूसरा स्टेप, आपको यह तै करना होगा, कि इतना पैसा कमाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि मुफ्त में तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला, तीसरा स्टेप, वो तरीक डिसाइड करें, जिस दिन आपको अपनी सोची हुई रकम पा सकेंगे, तोथा स्टेप, एक ऐसा खास प्लान सोचना चाहिए, जिससे आप यह पैसा कमा सकें, और एक प्लान करने के आपको बिना जिजके उस रास्ते पर आगे बढ़ना होगा, पांचमा स्टेप, आप अपना फूल फूल प्लान कहीं लिख लें, कितनी रकम आप चाहते हैं, कब तक चाहते हैं, आपका प्लान क्या है, यह हर चीज आप एक पेपर पर नोट कर लें, और अखीर में छटा स् स्टेप्मेंट को दिन में दो बार पड़ें, और याद करें, अगर सच में आपके अंदर मीर बनने की ख्वाइश है, तो इन सच को फूलो करना आपके लिए कोई मुश्किल बात नहीं होगी, इस तरहें आप देखेंगे, और मैसूत करेंगे, और जकीन भी कर पाएंगे, कि आपके पास पैसा है, इसे दोराते रहें, और आप मनी कॉंशिसनेस बन जाएंगे, एक बात जाज रखिए, कि हर बड़ी अचीवमेंट हांसिल होने से पहले एक सपना ही लगती है, ठिंक एन ग्रो रिच, टैप्टर नमबर टू, खुद पर बरोसा करना, एक ऐसी ताकत है इस जुनिवर्स में, जो हमें उन चीजों के पास ले आती है, जिन पर हम बरोसा रखते हैं, जब हमें पोजिटिव ख्याल आते हैं, तो हमारे साथ खुद ही सब कुछ अच्छा होने लगता है, लेकिन जब हम नेक्टिव सोचते हैं, तो बुरी चीज़ें अपने आप ह होने लगती हैं, देखा जाए तो बैट दक्जा बुरी किसमत जैसी कोई चीज़ नहीं होती, बस हम किस पर जकीन करते हैं, वो माईने रखता है, कुछ लोग बेवज़े ही कुछ को बदकिसमत मानने लगते हैं, और कुछ तो खुद को हमेशां गरीब ही समझते रखते हैं अगर हमें ये जकीन होने लगे कि हम अपने हालात नहीं बद़त सकते तो इसका मसलब है कि हमने अपनी बदकिसमती खुद लिकी है, क्योंकि जैसा हम अपने दिमाग को बनाएंगे, वहीं चीज़े हकीकत में होने लगेंगे, अब अगर आप अपने दिमाग में डर और सक पैदा कर लें तो आप हमेशा डरते ही रहेंगे और अपने आप पर बरोसा नहीं रख पाएंगे। ऐसा करके आप खुद को एक दाइरे में बान रहें जिससे बाहर आपाना मुश्किल होगा। मनी कौंशिसनेस बनने के लिए खुद पर बरोसा रखना बहुत जरूरी है। याद रहें कि आप हर पल खुद को अमीर देखें, मैसूस करें और माने, खुद पर जकीन रखें कि एक दिन आप बहुत सारा पैसा कमाएगे। यो लोग हर बात पर बोलते हैं कि वे तो गरीब हैं, ऐसे लोग कभी अमीर नहीं बन पाते हैं। तो सफलता दिला देगा। अपने बारे में कुछ से अच्छी बाते करें। हमारा सबकॉंचिस दिमाग असल में एक उपजाओ जुमीन की तरह हैं। हम अगर इसमें काम के बीज नहीं डालेंगे तो इसमें गास फूस उगने लगेगी। इसके लिए हमें ओटो सुजेशन जा सेल्फ सुजेशन अपनाना होगा। ताकि हमारे दिमाग में बेकार का कच्रा ना होगे। हम खुद इतने काबिल हैं कि अपने सबकॉंचिस दिमाग में आने वाले ख्यालों को चुम सकते हैं। हमारा यही सबकॉंचिस माइंड हमारी सोच को हकीकत बनाता है। लेकिन ऐसा करने के लिए हमें ओटो सुजेशन से इस तक पहुंचना होगा। इसलिए तो कहते हैं कि अपने दिमाग को हमेशा पोजिटिव सोच विचारों से बरें। और जब हम इस पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो तब ही हमारी हार होती है। यह बात हर दिन दोराएं। कि आप क्या चाहते हैं। अगर आप अमीर होना चाहते हैं तो इसके लिए त्यार रहें। अपनी इस चाहत को अपनी आदत बना लें। फिर एक दिन आपकी ये आदत आपको असल में ऐसे मुक्के देगी जिससे आपकी सफलता एक हकिकत बन जाएगी। आज से खुद को एक अमीर और सफल इंसान समझना शुरू करते हैं। अपने गोल तक पहुंचने का प्लान आपके सबकॉंचिस माइन में ही हैं। बस ओटो सुजेशन की प्रैक्टिस करते रहें। ताकि आपका प्लान आपके पास खुद वखुद आ सके। इस कोशिश में कभी भी हार ना माने। ये बात समझ लें कि आपको कुछ भी मुफ्त नहीं मिलने वाला। कुछ पाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा। तो आज से ही अपने दिमाग के भगीचे में अच्छे अच्छे पोजिशी विचारों के बीज जालना शुरू करते। ठिंक एंड ग्रोरी चैप्टर नमबर पॉर अपनी मनजिल को हांसिल करने के लिए और्गिनाइज प्लानिंग करें। जो चीजें हम जर्नल नोलज पढ़कर जहां स्कूल में सिखते हैं अक्सर हमारे उतने काम नहीं आती हैं। जब तक कि हम असली जिन्दगी में इस्तेमाल नहीं करते हैं। देखा जाए तो ये सिर्फ एक किताब भी पढ़ाई है, प्रैक्टिकल नहीं। अगर आपका किसी चीज में खास इंटरस्ट है, तो आप उसमें कोई शोर्ट कोर्स कर सकते हैं। या उसकी टेनिंग ले सकते हैं। इस तरहें आपकी उस चीज की पूरी नोलज अच्छी तरह से हांसिल कर लेंगे, जो आगे चलकर आपके बिजनस में काम आ सकती है। सीखना केवल एक स्कूर तक ही नहीं होता। आप जिन्गी में किसी भी उमर में कुछ भी सीख सकते हैं। चाहे आप फैमली वाले हों या फूल टाइम योब कर रहे हों। अपने हुनर को सीखने के लिए वक्त तो निकाल ही सकते हैं। एक स्पेशलाज नोलज होनी बहुत अच्छी बात है। क्योंकि आपको पता चलता है कि फ्यूचर में आपको क्या सीखना है और क्या काम करना है। जो आपका हुनर है उसे इंप्रूब करना बहुत जरूरी है। अक्सर कंपनीज इंप्लोई रखते वक्त उनका क्रिडेंशल तो देखती ही हैं। साथ में उनकी परसनेल्टी पर भी गोर करती है। आप किस तरह से लोगों से या कस्टमर से पेश आते हैं। या सिच्वेशन को हैंडल करते हैं। ये सब बातें भी देखी जाती हैं। कोई सक्सेसफुल आदमी बले ही एजुकेटर ना हूँ। मगर उसमें एक हाथ एंबीशन और परसनेल्टी जरूर होती है। जाद रखें कि जो इनसान सुकूल की पढ़ाई वो ही सब कुछ मानकर सीखना बंद कर देता है। वो हमेशा मामूली इनसान ही बंद कर रह जाता है। वो बले ही एक मुकाम हांसिल कर ले। मगर सक्सेस तब ही हांसिल होती है जब आप जिनकी में कुछ न कुछ सीखते ही रहते हैं। आपकी कल्पना करने की क्शमता ही आपकी काबलियत है। बहुत पुरानी बात है एक बुरा देशी डॉक्टर एक कैमिस्ट की दुकान पर गया। उसने दुकान पर काम कर रहे एक कलर्क से कहा कि उस डॉक्टर के पास एक कैटल एक लकड़ी का पैंडल जिससे कैटल में बंद ही ड्रिंक को गुमाया जा सकता है और एक मैजिक फॉर्मूला है। इन तीनों चीजों का इस्सेमाल करके वो कलर्क अमीर बन सकता है। लेकिन इसके लिए उसे उस डॉक्टर को 500 डॉलर देने पड़ेंगे। ये सुनकर उस कलर्क ने 500 डॉलर में वो तीनों चीजें करीज ली। डॉक्टर ने 500 डॉलर कलर्क से लिए और वहां से चला गया। क्योंकि इन पैसों से वो डॉक्टर अपना सारा करजा उतार कर अराम से रह सकता था। उस जवान कलर्क ने अपनी लाइफ सेविंग उस फार्मूले पर इंवेस्ट कर दी थी। उसने उस कागज में लिखी चीजों को मिक्स करके मैजिक फार्मूला बनाया। उस कैटल से उसके हाथ एक किसम का सोना लगा था जिससे शूगर इंडस्ट्री चलाई गई और जिसकी वज़े से लाखों लोगों को रोजगार मिला। इसने साउट के एक फोटे से चेहर को बिजनस कैपिटल बना डाला। इस तरह वो पुरानी कैटल सारी दुनिया के काम आई। क्या आप जानते हैं उस कैटल से क्या मिक्चर बना था। कोका कोला। जी हाँ उस मिक्चर से जो तीज बनी वो थी कोका कोला। जिसने ये मिक्चर बनाया उस कलरक का नाम था असा कैटलर। लेकिन कोका कोला की सफलता का सिक्रेट वो कागज का पुर्जा नहीं था वो थी असा कैडलर की इमेजिनेशन हमारी चाहतों को इमेजिनेशन की जरूरत पढ़ती है तांकि वे हकिकत बन पाएं जो चीज आपको सफल होने से रोक रही है वो है सिर्फ आपकी अपनी सोच आप सोच बदलिए अपनी मेजिनेशन का इस्तेमाल कीजिए फिर देखे कमाल शुरू में कोका कोला भी एक आइडिया ही था आज जो जितनी भी चीजें हम अपने आजपास देखते हैं जैसे गैज़ट या सोचल मीडिया इन सब के पीछे आइडिया ही है हम में से बहुत से लोग जिन्दगी बर एक ब्रेक का इमतिजार करते रहते हैं लेकिन सफलता एक दिन में ही नहीं मिल जाती आपका आइडिया ऐसा होना चाहिए कि हर तरें के क्रिटिक्स को जेल सके इसमें आपको हार, निराचा और डिस्करिजमेंट भी मिल सकता है तो इन सब बातों के लिए त्यार रहें अपने आइडिया को अपना जनूर बना लें बिना रुके लगातार इस पर काम करें इसे असलियत का जामा पहनाएं तब ही आपका आइडिया इतना दमदार बन पाएगा कि हर तरफ से चैलेंज जेल पाएं अपने आइडिया को अपना जनूर बना ली जिए बिना रुके लगातार इस पर काम कीजिए इसे असलियत का जामा पहनाएं तभी आपका आइडिया इतना दमदार बन पाएगा कि हर तरह के चैलिंज जेल पाएगा अपनी मंजिल को हांसिल करने के लिए और्गेनाईज प्लानिंग करेगा जब तक आपके पाथ कोई पक्का प्लान नहीं है तो आप सफल नहीं हो सकते ऐसे लोग डूड़िये जो आपके प्लान में आपकी मदद कर सकें जब आप लोगों की मदद लेंगे तो यहीर है बदले में आपको उन्हें कुछ फाइदा या कंपनसेशन देना पड़ेगा अपना एक ग्रूप बनाएं और लगातार उनके साथ अपने प्लान के बारे में डिसकस करते रहें फेलियर से बचने के लिए अपने ग्रूप के साथ अच्छा वर्किंग रिलेशन काइन करें आपको हर तरह के लोगों की जरूरत पड़ेगी क्योंकि एक इनसान में हर चीज की नौलेज एक्सपिरियंस जा अबिल्टी नहीं होती है सकसेस पाने के लिए औरों के सहयोग और परफेक्ट हार्मनी की जरूरत पड़ेगी इस बात का जियान रखें कि प्लान पर काम करने से पहले अपने ग्रूप के सबी मेंबर्स की राए ली जाए अगर आपका पहला प्लान फेल हो जाता है तो दूटरे पर काम करें और अगर ये वाला भी नहीं चलता तो भी हार ना माने तब तक नए प्लान बनाते रहें जब तक कोई पका प्लान नहीं हास लगता याद कीजिए कि किस तरह थोमस एड्सर ने दस हजार बार कोशिश की थी तब चाकर वे लाइट बलब बनाने में काम जाब हुए थी बार बार फैल होने के बाद ही तो वो एक ग्रेट इन्वेंटर बन पाए जो हार मानता है वो कभी नहीं जीता और जो जीता है वो कभी हार नहीं मानता जो हार मान लेते हैं उनमें जनून की कमी होती है लेकिन हारने के बाद भी नए प्लान बनाने वाले ही आखीर में विनर बनते हैं फेल होने का मतलब है कि कई कुछ गल्थ है जो आपका प्लान काम नहीं कर पाया और उसमें बदलाब की जरूरत है अगर ठोमत ने भी हार मान ली होती तो आज शायद कोई उनका नाम तक नहीं जानता जब आप फेल होते हैं तो उसकी वज़े दूडिये इसे बहतर बनाने के लिए क्या कर सकते हैं आप एक निया फूल प्रूफ प्लान बना कर उस पर नए सिरे से काम करें फोर्ड मोटर की कार मौडल्टी एक जमाने में दुनिया की सबसे बचसूरत कार मानी जाती थी हैंडी फोर्ड को उस कंपनी के एडवाइजर ने इस कार का डिजाइन बदलने की सला दी लेकिन फोर्ड नहीं माने और माडल्टी कार बनाते रहे हाला की बाद में उन्होंने उसके डिजाइन में थोड़ा बदलाब जुरूर किया लेकिन उससे भी पहले मौडल्टी ने उन्हें खूब कमाई करके दी हैंडी फोर्ड अपने तुरंट फैंसलो और मजबूत इरादों के लिए जाने जाते थे और हर सफल इनसान के अंदर ये क्वाल्टी होती है कभी हाँ कभी ना करने वाले हमेशन गरीव और सेलिर ही रहते हैं जब आप तुरंट फैंसला करते हैं और उस पर तुरंट काम भी शुरू कर देते देर करने से सिर्फ पैसे और वक्त की बरबादी होती है और नतीजा कुछ हाथ नहीं आता फोर्ड ने उन लोगों की बात बिलकुल नहीं मानी जिन्होंने मौडल्टी की बुराई की थी क्योंकि उन्हें अपने लिए हुए फैंसले पर पूरा ज़कीन था अब अमीर लोग कोई भी फैंसला लेने में वक्त बर्बाद नहीं करते बलकि उनमें दीरे दीरे जुरूरी बदलाव लाते है वे असानी से लोगों की बातों से परवाबित नहीं होते बलकि खुद के आइडिया पर बरोसा रखते है ओपीनियन इस दुनिया की सबसे सस्ती चीज़ है कोई भी किसी को मुफ्त में सला देने के लिए त्यार बैटा है अगर आप हमेशा लोगों से राय मांगते रहेंगे तो आपको कुछ फैदा नहीं होने वाला ज़्यादा तर लोग आपको ऐसे बे फजूल की सला देंगे जो आपके किसी काम नहीं आएगी और ना ही मोटिवेट करेगी फिर चाहे वो आपके पके दोस्तिया रिष्टेदार ही क्यों नहूं सिर्फ अपने मास्टर माइंड ग्रूप के साथ ही काउंसिल करें सिर्फ आपका ग्रूप ही आपके साथ पूरी तरह से सिंपती और हार्मनी रखता है क्योंकि आपका परपस एक ही है अपने ग्रूप के मेंबर भी सोच समझ कर चुने आपके पास खुद का एक दिमाग है तो इसे इस्तेमाल करें सक्सेस्फुल बने कि यू आग आपके अंदर है उसकी पुकार सुने अच्छे फैंसले लेने का मतलब है कि आपको क्या चाहिए ये बात आप जानते हैं दुनिया का दस्तूर है कि जहां उसी इनसान की कदर होती है जिसकी बातों में दम हो और जिसका काम बोले और सक्सेस्फुल लोगों को पता होता है कि उन्हें क्या चाहिए और वे उसे हांसल करके ही रहते हैं सफलता के लिए जिद्धी बने बेशक दीरे दीरे मगर लगातार आगे बढ़ते रहे आखिर कहीं से तो चलना शुरू कीजिए तब ही तो सफलता एक दिन हाथ लगेगी लगातार अपनी मंजिल की तरफ चलने से पहले अपनी मंजिल को चुल लीजिए आप क्या हासिल करना चारते हैं और क्यों ये जानना बहुत जुरूरी है तब ही आपको मोटिवेशन मिलेगी खुद पर जकीन रखें कि आप इतने काबिल है आपके अंदर वो स्किल और नॉलेज है जो आपको सक्सेस दिला सकती है अपने लिए एक सही प्लान को त्यार करें जो इस प्लान में आपकी मदद कर रहे हैं उन साथियों के साथ अच्छा रिलेशन मिंटेन करें अपनी विल पावर की परक लें फिर अपने प्लान पर फोकस करें सबसे पहले जुरूरी है कि अपने मन के डर को बगा दे जो डरता है वो कुछ नहीं कर पाता कितने ही ऐसे लोग हैं जो एक बड़े ब्रेक के इंतिजार में बैटे हैं कोई मन पसंद जॉब जा बिजनस ओपरचुनटी उनके लिए एक बड़ा ब्रेक हो सकता है लेकिन ऐसे लोग बिसपॉइंटेज रहते हैं ब्रेक पाने के लिए उतने ही एफोर्ट भी करने पड़ते हैं ये अचानक नहीं मिल जाता लेकिन हम अपना बिग ब्रेक पा सकते हैं जब हम इसके लिए एक प्लानिंग करते हैं तो उसके राष्टे पर लगातार बढ़ते रहते हैं अब कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने अपनी स्ट्रॉंग डिजायर और खास प्लान से ये मुक्ता पाया होगा मगर सफल नहीं हो पाई ऐसा क्यों? क्योंकि उन्होंने असानी से गिव अप कर दिया एक बार फेल होते ही उन्होंने हार मान ली और प्लान ही छोड़ दिया मगर ये हार तो टेमपरेरी थी इस बात को बेब बूल गए हार का एक ही जबाब है और वो है आगे बढ़ते रहना कई बार तो ऐसा लगता है कि कोई छुपा हुआ गाइड हमें पर्खने केलगे हमारे रास्ते में बहुत सारी रुकाब्टे डाल देता है हमारी हार हमारी बिल पावर को पर्खने का बस एक तरीका है जब आप बिना रुके लगातार आगे बढ़ने की आदत बना लेंगे तो हार कभी भी आपके रास्ते की रुकाबण नहीं बनेगी फिर जो कुछ भी आपने सोचा है उसे पूरा करके ही दम लेंगे ठिंक एंड ग्रो रिच चैप्टर नमबर नाइन मास्टर माइंड लोगों का साथ चुने एक कहावत है कि नौलेज इस पावर मगर सिर्फ इसके दम पर अकेले अमीद नहीं बन सकते नौलेज तभी पावर बनती है जब इसे अपने गोल को पाने के लिए इससे माल किया जाए मास्टर माइंड ऐसे लोगों का ग्रूप होता है जो आपकी नौलेज को बढ़ा सकते हैं ताकि वो आपकी पावर बन सके इन लोगों की इच्चा और मकसद वही होता है जो आपका है इस बात को इलेक्ट्रिक बैटरी से समझते हैं एक सिंगल बैटरी थोड़ी सी एनरजी देगी लेकिन जब एक से ज़्यादा बैटरी हमारे पास हो तो हम लंबे समय तक एनरजी मिलती रहेगी ऐसे ही जब आपके पास मास्टर माइंड ग्रूप होगा तो आपकी ताकत कई गुना बढ़ जाएगी और इनकी मदद से आप अपनी कमजोरियों को भी दूर कर सकते हैं अपनी कॉर्परेशन बनाने से पहले हैंडरी फोड भी एक गरीब अनपर्ड और एरोगेंट इनसान थे लेकिन उन्होंने अपना बिजनस ऐसे पचास बरोशे मंद लोगों के साथ मिलकर चलाया जो उनके मास्टर मांड थे उन्होंने थोंस एडिसन के साथ दोस्ती रखी फोड ने अपने इन बरोशे मंद और महां दोस्तों के साथ बहुत ही मिलन सार और सहयोगी रिस्ता बनाए रखा अपने इसी काविल मास्टर माइन ग्रूप की वज़े से हैंडरी फोर्ड अपनी गरीबी मिटाकर इतने बड़े और सफल बिजनसमेंट बन पाए सिर्फ 10 साल लगे उन्हें पड़े लिखे और इंटेलिजनेट बनने में और 25 साल बाद वे अपने देश के सबसे अमीर आदमी बन चुके थे एक मास्कर माइंड गरूट से जुनने से बहुत से एकनॉमिक एडवांटेश तो हैं ही बलकि मानसिक गरूट से भी फाइदमन्द है जब भी दो दिमागी तास्तें आपस में मिलती हैं तो एक नई अंदे की ताकत पैदा होती है जो उन तोनों दिमागों के साथ मिलकर तीन दिमागों जैसी ताकत पैदा करती है जाहिर है कि एक गरूट में जब इतने दिमाग होंगे तो वो एक अकेले दिमाग की ताकत को भी बढ़ा देंगे कुल मिलाकर कहें तो दो दिमाग एक अकेले से ज्जादा बेतर सोच सकते हैं अगर ग्रूप के लोगों के बीच अच्छा working relationship है तो वे मिलकर किसी भी individual से ज्जादा अचीव कर सकते हैं वे मिलकर कमाल कर सकते हैं क्योंकि एक अकेले इंसान की तोलना में उनकी ताकत कई गुना बढ़कर होगी ठिंक एन ग्रोरी चैप्टर नमबर 10 दिमिस्ट्री ओफ सेक्स ट्रांस्मूटेशन ट्रांस्मूटेशन उसे कहते हैं जब एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बदलती है सेक्स ट्रांस्मूट का मतलब है कि हम अपनी सेक्स एनर्जी को कोई और प्रड़क्टिव कामों में इस्तेमाल कर सकते हैं क्यूंकि इसमें बहुत पावर होती है क्योटिविटी और बिजनस के लिए सेक्स एनर्जी का पेस्तरीन इस्तेमाल हो सकता है सेक्स एक नेट्रल चीज है ये इनसान की जरूरत की चीजों में शामिल है आप इससे मूँ नहीं मोर सकते अगर इसे काबू में नहीं किया गया तो ये एक डिस्क्यूटिव हत्यार बन जाता है लेकिन अगर इसे एक बिल पावर की तरह इस्तेमाल किया जाए तो इससे बहुत कुछ इस्टीव किया जा सकता है जितने भी सक्सेस्पल मुजीशियन, वकील, आर्टिस्ट और बिजनसमेन हैं उन्होंने अपनी इस शरीर की बूग का इस्तेमाल अपनी क्रेटिविटी में किया और महान बने जो इन्सान सेक्स पर कंट्रोल नहीं रख पाता वो अक्सर जुरम, गरीबी और बदहाली में ही जीता है जिसने भी इस ताकत का सही इस्तेमाल किया उसका हमेशा बला हुआ है और वो एक जीनियस बनकर उबरा है जीनियस इन्सान किसी प्लेन के पाइलेट जैसा होता है वो पहाड़ों और पेड़ों के उपर से जाता है वो उट्री उडाने लगाता है एक जीनियस इन और सक्षन को पार करके खुद को आजाद कर लेता है अब वो अपनी क्रिएटिव इमेजिनेशन का बेतर इस्टेमाल करके खुद के लिए तरक्की के राष्टे कोल सकता है हमारी क्रिएटिव इमेजिनेशन शिक्स सेंस की तरे है जीतना जादा हम उसे यूज करेंगे वे उतने ही अच्छी होती जाएगी creative imagination की practice से successful लोग और ज़्यादा समझदार और productive बन जाते हैं study से ये prove हुआ है कि successful लोगों में strong sex energy होती है लेकिन वे इस energy को वहाँ apply करते हैं यहां उन्हें अपनी creative outlet की जरूरत होती है जितने भी गाने, कविताएं या nobles हैं उनमें love and sex का ही जिकर है आपके अंदर का करिश्मा और confidence आपकी sex अपीर से ही जलकता है आप किसी भी artist या business man को देखिए, आप खुछ समझ जाएंगे आप भी अपने अंदर की इस potential को अपनी creative imagination के लिए use करें अपनी sexual energy को बाहर निकालने के लिए कोई ऐसा जरिया डूंडे जो creative हो ना कि उसे शरीर की भूख समझ कर शान करते रहें, आप सोच भी नहीं सकते कि आपके दिमाग में कितनी शक्ती है इसका कोई अंत नहीं है, इसलिए इसे खुद को महान बनाने में लगाएं और साथ ही अपनी sexual energy के advantage से अपने career को नई उचाईयों पर ले जाईए और अमीर बनिये Think and Grow Rich, Chapter No.11, The Subconscious Mind हम सब जानते हैं कि सब conscious दिमाग पर हमारा कोई काबू नहीं होता लेकिन यही वो हिस्सा है जो हमारी सारी इच्छाएं, बावनाएं और पैंसले लेने की ताकत को कंट्रोल करता है हमें बस यह करना हैं कि हम अपने मन को हमेशा पोजिटिव बिचारों से बरा रखे दीरे दीरे यही पोजिटिव बिचार हमारे सब conscious माइंड में बैशते चले जाएंगी यह तरीका है जो दीरे दीरे हमें सफलता की और ले जाएगा अपने सब conscious को इंप्रूफ करने के लिए अपने दिमाग में जकीन, प्यार, सेक्स, जोच, रोमांस और उमीद से बरे ख्याल लाएं कभी भी अपने दिमाग में बेकार का दर, किसी से नफरत, जलन और बदले की बावना जान लालच और अंद बिश्वाज जैसे विचार ना रखें कोशिश करें कि ये नेक्टि विचार आपके दिमाग में आए ही ना नेक्टि सोचने से ही आपको कभी भी सफलता नहीं मिल सकती और ना ही आप अमीर बन सकते हैं इससे आप और भी जाड़ा गरीबी की दलदल में डूब जाएंगे अभी आपके पास अपना खुद का एक परसनल प्लान है जिसके दम पर आप सकसेस पा सकते हैं आप जानते हैं कि आप कैसे अमीर बन सकते हैं खाला की वो प्लान अभी आपके सब कांचिस माइन में बन पड़ा है उस तक पहुंचने के लिए आपको पहले अपने नेक्टिव विचारों से चुटपारा पाना होगा पहले पोजिटिव ख्यालों को अपने दिमाग में लाने की कोशिश करनी होगी तांकि आप इसे और बहतर समझ सकें हर दिन छोटी छोटी बातों से शुरुआत करें अपने चाहतों को प्यार, सेक्स, उमीद, रोमांस, जोस और खुशियों को अपनी आदत बना ले और लालच, डर, गुस्से, जलन और बदले की बावना से छुटकारा पाएं इनसानी दिमाग दुनिया की सबसे पावरफुल मशीन है इसे सेंडिंग और रेसीविंग डिवाइस दोनों के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है हमारे विचारों की ताकत का हमारी सफलता में एक बड़ा हाथ होता है जो भी 13 स्टेप यहां बताए गए हैं उनके बारे में सोचकर आप अपने सफर की शुरुआत कर सकते हैं आपकी इच्छा से लेकर आपकी इमेजिनेशन तक और आपके पैसिस्टेंस तक हर चीज की पलानिंग आप अपने दिमाग में करके रख सकते हैं क्या आप जानते हैं कि हमारे दिमागे सेरेवल कोर्टरेट में 10 से लेकर 14 बिलियन नर्व सेल्स पाई जाती हैं इससे भी मज़दार बाद जी है कि यह सारी सेल्स एक खास तरीके के आर्डर के हिसाथ से अरेंज़ड है नर्व सेल्स के अरेज्मेंट का यह तरीका हम इनसानों को फीजिकली और मेंटली काम करने लाइक बनाता है हमारे इमोशन और मेंटल स्टेस के लिए हमारा ब्रें ही जिम्मेदार होता है यह बिल्कुल सच है कि हम बाके में सोचने की ताकत से ही अमीर बन सकते हैं अपने दिमाग में पोजिती विचारों को बरकर हम अपने लिए अच्छे मौके खुद ही डूँड सकते हैं अपने जुनून को हम असलियत में उतार कर अपने सपने पूरे कर सकते हैं हमारे अंदर वो पावर है कि हम तुरंट सेंसले भी ले सकते हैं और हारने पर भी फिर से कोशिश कर सकते हैं और हम अपनी सेक्शुल अनर्जी का इस्तेमाल अपनी क्रिएटिविटी निखारने के लिए भी कर सकते हैं और ये सब हमारे छोटे से दिमाग के अंदर ही हो सकता है अगर आप रोज खुद को रिजूमिलिक करने की प्रेक्सिस करें तो अपनी नौलेज और प्रेटेंशल दोनों ही बढ़ा सकते हैं और सफल होने के लिए आपको यही तो चाहिए अपने दिमाग के साथ साथ बाकियों के दिमाग की ताकत का इस्तेमाल करके भी आप बहुत कुछ हांसिल कर सकते हैं मेंटल टेलिपेट्टी मुम्किन चीज है अगर आप अपने मास्टर माइंड डूप्ट के साथ मिलकर इस पर बारीकी से काम करें तो इसके लिए आपक्त में डिसकस करें जिससे आप अपने विचारों को दूसरों के साथ बांच कर एक सिंगल ब्रेन की तरह सोच पाएं इस्तेमाल करें अपने ब्रेन की पावर का हमेशा इसे ने ने आइडिया के लिए रिजुबिनेट करें जो कुछ भी आपने इस रिव्यू से सीखा उसे रियल में अपलाई करने की कोशिश करें और उसे अपनी आदत में शुमार कर लें आप चाहें तो किसी भी चैप्टर में जाकर फिर से उन बातों को सुल सकते हैं उन स्टेटमेंट को मन ही मन दोराएं जो आपको मनी कॉंचिस बनाएंगे आप अपनी फाइनेंशल सक्सेश से अब ज़्यादा दूर नहीं है अमीर और सक्सेशल बनने के लिए इन तेरा सेश का आखरी स्टेप है जब तक आप बाकी के बारा सेश में महारत हांसिल नहीं कर लेंगे तब तक आप सिक्स सेंस तक नहीं पहुंच सकते ये सिक्स सेंस हमारे सबकॉंचिस माइंड का ही एक हिस्सा है जो हमारी क्रियेटिव इमेजिनेशन को समालता है ये ही हमें दुनिया की इंफिनाइट इंडेलिजन से जोड़ता है कभी कभी हम विचारों को अपने दिमाग में फ्लैट की तरह देखते हैं जिसे हंचिस कहते हैं ऐसा तब होता है जब हमारी सिक्स सेंस काम कर रही होती लेकिन इसे हर कोई मैसूस नहीं कर सकता बहुत गहराई से ध्यान लगाने से ही हम इसे अश्रीव कर सकते हैं बड़ा करने के लिए मोटिवेशन मिलती रही ये सिक्स सेंस हमारी मेंटल और स्पिल्ट्रो स्टेट दोनों को जोड़ती है ये एक मीडियम की तरह काम करती है जो हमारे दिमाग को इस अनन्त ब्रमाण के साथ कनेक्ट करता है हमारी सिक्स सेंस ना केबर हमें क्रियेटिव आइडियास देती है बलकि कई बार आने वाले खत्रों का भी इशारा कर देती है इन्फिनाइट इंटेलिजन्स वो पावर है जो दुनिया की हर चीज के कन जानी एटम में होती है इसके अंदर पूरे ब्रमाण की अनर्जी समाई होती है यही वो शक्ती है जिससे पानी हमेशा नीचे की और बहता है रात के बाद दिन निकलता है और सरदी के बाद गर्मी आती है इसकी वज़े से ब्रमाण की हर चीज एक दूसरे से किसी ना किसी रूप में जुड़ी हुई है हम भी अपनी सिक्स सेंस की प्रैक्सिस करके खुद को इंफिनाइट इंटेलिजन्स के साथ जोड सकते हैं जैसा कि सभी जीनियस करते हैं हम भी अपने सपनों को मिटिरियल फॉर्म जानी हकिकत बना सकते हैं क्योंकि हम इंसानों के पास ही सपने होते हैं इच्छाए होती हैं जो हमारे दिमाग को डॉमिनेट करके रखती हैं हम अपनी हार जाजीत को खुद चुन सकते हैं और अपनी सोचने की पावर से सफलता हांसिल कर सकते हैं सफलता का रास्ता हमारे सपनों से ही शुरू होता है जैसे जैसे आप इन तेरा स्टेस्ट वर आगे बढ़ते जाएंगे आपको बिज़्जम मिलता जाएगा अपनी सक्सेस के लिए बहुत जरूरी है कि खुद को और दूसरों को जाने आखिर में एक सक्सेस्ट आदमी ही इस लौज अफ नेचर और खुशियों के तरीके को समझ सकता है हम फिर कहते हैं कि आप जब चाहें तब इन तेरा स्टेप्ट में जाकर इन्हें दुहरा सकते हैं तांकि माइन स्टीमुलिशन के हाई लेवल को आप पासकें आपके पास वो सबısूlorी तेरा स्टेप्ट हैं जिसके लास् चैप्टर में आप सीखेंगे कि दर को अपने मन से कैसे दूर किया जाए क्योंकि जब तक आप इसे दूर नहीं करेंगे ये आपको एक लिमिन्ट में बांद कर रखेगा और बिना इस दर को जीते आप अमीरी की रापर पाम नहीं बढ़ा सकते हम सभी के मन में कुछ ऐसे छुपे हुए दुश्मन होते हैं जो हमें दोलत मन नहीं बनने देते हैं और वो दुश्मन हैं असमज़त, शक, किंता और नेक्टिव ख्याल इसमें से एक भी ख्याल आपके मन में है तो बाकि खुद बाकुद आ जाएंगे जब तक आप इन से लड़कर इने दूर नहीं करेंगे ये आपको तंग करते ही रहेंगे कभी हाँ कभी ना और खुद पर जकीन ना होने से हमारे अंदर एक अजीब सा डर पैदा होता है हम यहाँ आपको ऐसे छे बेसिक डरों के नाम बता रहे हैं जो हैं गरीबी का डर अलोचना का डर ख्राब सिहत का डर प्यार खोने का डर बुढपे का डर और अखीर में मोद का डर इन में से हर डर हमारी काफलित को कम कर देता है उसे एक लिमन्ट में बाढनने लगता है मगर अ村्यत में ये सबी डर हमारे दिमाग की उपज है और कुछ नहीं इसका सीधा मतलब है कि इस डर को काबू में पाया जा सकता है एक चीज एक ऐसी चीज जिस पर पूरी तरह से हमारा कंट्रोल होता है वो हैं हमारे बिचार जैसे ही कोई ख्याल हमारे दिमाग में आता है वो उसी वक्त फीजिकल हो सकता है यही इसकी सबसे बड़ी पावर है जो ख्याल हमारे दिमाग में गूम रहे होते हैं वही हमारी सोशल, प्रोफेशनल और फाइनेशल डैस्नी बन जाते हैं जब आप लगातार बिमारी के बारे में सोचते हैं तो सच में बिमार पढ़ने लगते हैं यह मानी हुई बात है इसलिए वो कहते हैं कि हमें अपनी विल पावर स्ट्रॉंग रखनी चाहिए कुछ लोग बाकियों के मुकाबले ज़्यादा किसमत वाले और सुपीरियर लगते हैं ऐसा उनकी ठिंकिंग की वज़े से होता है वे खुद को लकी और बेहतर समझते हैं तो बाकी भी उन्हें ऐसे ही देखते हैं जैसा हम सोचते हैं वही हम बनते हैं जब कोई आपकी यह लोटना करे तो उसे दिल पर ना ले अपनी बिल पावर को क्रिटिस से कमजोर ना होने दे उन रिष्टेदारों की बिलकुल ना सुने जो आप से कहते हैं कि आप यह नहीं कर सकते क्रिटिस की बातों पर ध्यान देने से आपकी इमेजिनेशन तो बरबाद होगी ही यह आपके confidence को भी कम कर देगा और individual तोर पर आपकी काबलियत उबद नहीं पाएगी इसलिए अपने कान बंद कर लीजिए तांकि आप उनकी बातों को सुन ही ना सकें अपने दिमाग के सब दरवाजे उन लोगों के लिए बंद कर लो जो आपको हर तरह से depressed और discourage करते हैं खुद को हर चिंता से दूर रखें ये कभी न सोचें कि लोग क्या सोचेंगे बुड़ापे और मोद की हकिकत स्वीकार करें क्योंकि ये एक दिन सब को आएगी अगर आप प्यार को खोने से डर्खते हैं तो खुद से प्यार करना सीख लें जिन्दगी में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसकी वज़े से आपको चिंता करनी पड़े अपने लिए मन की शांती और खुशियां चुने तो अखीर में दोस्तो Think and Grow Rich, Book, Summarine, Hindi वीडियो के जरीए आज आपने ये सीखा कि हम सब कामजाब और आजाद होने के लिए पैदा हुए है लेकिन अपनी सोच की जञ्जीरों में बंद कर हम नाकामजाबी की दिन की जीने के लिए मजबूर हो गए हैं कामजाब होने के लिए आपको सबसे पहले खुद पर बरुसा करना सीखना होगा और अपने अंदर कामजाबी की खुआइश को जगाना होगा और उसके बाद अपने काम की प्लानिंग करके और अपने रास्तों पर बिना मुड़े ड़त कर और चल कर हम सब सबस्तफल और कामजाब व्यक्ति बन सकते हैं आपको ठिंक एंड गुरूरिच बुक समरीन हिंदी कैसी लगी प्लीज कोमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं तांकि मेरा हर वीडियो आपको डायरेक्ट मिले जैहन